अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे aloo bengan ka salan। ये मैंने आलू चार अदद लिए हैं, इनको छील लिया है। Bangan तीन लिए हैं, इनको छील लूँगी बाद में। डेढ़ टीस्पून नमक, एक टीस्पून हल्दी, डेढ़ टीस्पून ज़ीरा, Oil पाँच छः छः चम्मच, आधा कप से कम होना चाहिए। प्याज एक अदद ले लें, ये पौना कप काट के बने। अदरक लहसुन का पेस्ट एक खाने का चम्मच, दो टमाटर और सब्ज़ मिर्चें। मैं सिर्फ इनको सब्ज़ मिर्चें इसमें डाल के बनाऊंगी। और इस तरह आप इसका छिलका उतार के मैं ये एंड पे काटूंगी जब मैंने डालने होंगे वो, क्योंकि ब्लैक ना हो जाए, मैं पानी वगैरह में नहीं रखती। और टमाटर और मिर्च को मैंने ब्लेंड करना है इस तरह, बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट पानी की तरह नहीं बनाना, इसको ज़रा ब्लेंड करना है ताकि मैंने सब्ज़ मिर्चें ही डालनी है तो वो थोड़ी हो जाए। और टमाटर भी उसके अंदर कर लिया है, दो टमाटर और सब्ज़ मिर्चें सी पाँच से छः अदद। ये Oil डालें, आधा कप से कम आपने Oil डालना है, वो वन बाई वो जो थ्री होता है वो डाल लें, क्योंकि बहुत ज़्यादा Oil नहीं। अब इसके इसको थोड़ा सा हिलाएंगे प्याज़ों को, फिर इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट एक खाने का चम्मच है, इसको थोड़ा सा करेंगे। जैसे इसका थोड़ा हल्का सा कलर चेंज होगा और सही भुन जाएगा, कच्चापन ख़त्म हो जाएगा इसका। फिर इसके अंदर हम वो ब्लेंड किया हुआ टमाटर और सब्ज़ मिर्च वो डाल देंगे। ये मैं असल में बना रही थी तो मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करती हूँ। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। ये मैंने ब्लेंड किया हुआ टमाटर और सब्ज़ मिर्च डाल लिया। ये एक किस्म का एक भरता भी बन जाता है। अगर आप इसको भरते के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसको स्मोक दे लेना। मैं आपको बताती हूँ, जैसे तैयार हो जाएगा तो उस वक्त आपको आप कोयले का स्मोक दे लें। और मैं छिलके के साथ जो बनाती हूँ वो मैं फ्राई करके बनाती हूँ, तो इस तरह मैं ज़्यादा बनाती हूँ मैश। ये एक टीस्पून हल्दी, इसमें रेड मिर्च नहीं जाएगी, मैंने सिर्फ सब्ज़ मिर्च डाली है। अब इसके अंदर ये आलू मैंने काट लिए हैं, ये देख सकते हैं इतने साइज़ के आलू। और Bangan को मैंने ज़रा बारीक स्लाइस किए हैं, छील के काटे हैं और अभी काटे हैं ताकि वो ब्लैक ना हो जाए। अब इसको डाल देंगे इसमें, अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर उसी वो जिसमें मैंने ब्लेंड किया पानी एक कप डाल के तो मैंने इसमें डाला। इसको मिक्स करें और इसका ढक्कन बंद करके इसको पकने दें दस से पंद्रह मिनट।
फिर आप खोल के एक दफ़ा चेक करें, हिलाएं। अगर तो आलू भी गल चुके हैं, चेक कर लें, फिर आप इसको हिलाते जाएं। कि मैंने जब हल्दी डाली थी, नमक भी डाल दिया था, वो मैंने वीडियो को काटा तो वो नज़र नहीं आया, स्किप हो गया। फिर इसके अंदर ये ज़ीरा डालें, मेथी डालें, ये एंड पे डालते हैं मेथी और ज़ीरा। नमक और हल्दी मैंने पहले डाल दिया था। अब इसको अच्छी तरह करें। आप अगर आपने इसको स्मोक देना है, जैसे वो भरते में टेस्ट आता है, आप कोयले का स्मोक दे लें। कोयले को थोड़ा जला के इसके अंदर किसी चीज़ में रख के थोड़ा सा ऑयल डालें, वो स्मोक आ जाएगा। वैसे ये बहुत ही मज़े की वो भुजिया टाइप बनती है, बहुत ही मज़े का बनता है सालन। आप इस तरह बना के ट्राई करें। मैंने बनाया, मैंने कहा आपसे शेयर करती हूँ। सब्ज़ मिर्च ऊपर डालें। जब भी हांडी बनाएं एंड पे थोड़ी देर दम पे रख दिया करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।